Hello everyone, this is TechCoder A V, welcome to Java project series. और मैं आ चुका हूँ आप लोगों के लिए लेकर के एक न्यू जावा की वीडियो, जहाँ पर हम आज बात करने वाले हैं constructors के बारे में। constructor क्या होते हैं, क्यों होते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, ये सभी चीज़ों को आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे हमको भी मोटिवेशन मिलता है। इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपके सामने डेफिनेशन जो है constructor की वो विजिबल हो रही होगी। तो यहाँ पर क्या है, constructor is a special type of a method whose name is a same as class name. Constructor जो है वो एक स्पेशल टाइप का मेथड है जावा के अंदर, ठीक है। constructor जो है वो एक स्पेशल टाइप का मेथड है। मेथड मतलब हमने पढ़ चुका है, आपको पता होगा, ठीक है। अगर प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा तो एक बार जाकर के उनको ज़रूर चेकआउट करना, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए ही मिलने वाला है वहाँ से, ठीक है। इसलिए एक बार जाकर के उन प्रीवियस वीडियोस को भी चेकआउट कर लेना। तो constructor is a special type of method. एक जो constructor है वो एक स्पेशल टाइप का मेथड है जिसका नाम जो है वो सेम होता है हमारी क्लास के नेम के से, ठीक है। अगर हमारी जो क्लास का नेम है वो अगर TechCoder A.V है तो आपका जो constructor बनेगा वो भी सेम नेम का बनेगा TechCoder A.V. अगर आपके टेक कोडर और एवी के बीच में गैप है तो constructor में भी वो सेम गैप होगा, बिल्कुल duplicate same to same name का जो हमारा constructor होगा, ठीक है। तो constructor is a special type of method whose name is same as a class name, ठीक है। हमारा constructor एक स्पेशल टाइप का मेथड है जिनका नाम जो होता है वो सेम डिक्टो होता है हमारी जो क्लास का नेम होता है उससे। अब आपके सामने कुछ पॉइंट्स हैं जो कि विजिबल हो रहे होंगे। तो यहाँ पर पहला पॉइंट हमारे पास क्या है, the main purpose of constructor is initializing the object. जो हमारा मेन पर्पस होता है constructor को बनाने का वो क्या होता है कि हम ऑब्जेक्ट जो भी हम बना रहे हैं ना उसको इनिशियलाइज कर पाए, ठीक है। अब जैसे एक एग्जाम्पल लेकर के बात करते हैं, तो अगर जैसे हमने एक कोड लिखा जहाँ पर हमने दो वैल्यूज़ को इनिशियलाइज वेरिएबल्स हैं, ठीक है। जैसे अगर हमारे पास दो इनिशियलाइज वेरिएबल हैं, उनमें हमने इंस्टेंट नहीं किया, ठीक है, कोई भी वैल्यू को इनिशियलाइज नहीं किया हमने, तो वहाँ पर जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो क्या होगा, constructor अपने आप को कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर जो constructor होगा वो हमारा जो कंपाइलर होगा वो अपने आप constructor को क्रिएट कर देगा और हमारे पास दो इंस्टेंट जो हमारे वेरिएबल्स हैं उनको भी इनिशियलाइज कर देगा, ठीक है, अपने आप खुद ब खुद वो चीज़ कर देगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो the main purpose of constructor is to initialize the object. जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है उसको इनिशियलाइज करना है, हमारा मेन पर्पस यही है। अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ देखते हैं। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट पॉइंट क्या है, every Java class has a constructor. आप कोई भी जावा क्लास क्रिएट करते हो, जब कोई भी एक न्यू जावा क्लास बनाते हो या किसी जावा क्लास पर आप जब किसी पर काम कर रहे हो, कोई भी जावा क्लास है, उस हर एक जावा क्लास में ना एक constructor अवेलेबल होता ही है, ठीक है, एक constructor बनाया ही जाता है और उस constructor को बोला जाता है default constructor. तो जैसे अगर हम किसी जावा क्लास के अंदर constructor को क्रिएट कर देते हैं तो क्या हो गया, वो constructor हमने बना दिया, ठीक है। अगर किसी जावा क्लास के अंदर हमने constructor को क्रिएट किया तो वो constructor हमने बना दिया, बट आपने एक सिंपल जावा क्लास क्रिएट करी और उसके अंदर कोई भी constructor नहीं बनाया, और जब क्लास को रन किया आपने तो आप बोलोगे वहाँ पर तो कोई constructor नहीं था, बट ऐसा नहीं होता। जब आप किसी क्लास में constructor को क्रिएट नहीं भी करते हो और क्लास को जब रन करते हो तो जो आपका कंपाइलर होता है वो constructor को खुद से उस क्लास के अंदर बना देता है, ठीक है। तो वो constructor जो कंपाइलर बनाता है वो कौन सा होता है, default constructor होता है, ठीक है, डिफ़ॉल्ट टाइप का constructor हो जाता है वो। तो हर एक जावा क्लास के अंदर constructor अवेलेबल होता ही होता है। आप अपने हिसाब से बना दो तो बात दूसरी है, कंपाइलर बनाएगा तो बात दूसरी है, लेकिन constructor जो होता है वो हर एक जावा क्लास के अंदर प्रेजेंट होता ही है। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है, a constructor is automatically called at a time of object creation. जब हम हमारे ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं, जब हम हमारे कोड को रन करते हैं, तो हमारा जो constructor होता है वो ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है, ठीक है। हमको कॉल करने की ज़रूरत नहीं होती, वो अपने आप ही कॉल हो जाता है, ठीक है। ये बहुत इजी पॉइंट्स थे, कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं, आप बिल्कुल इजीली रीड मारोगे आपको खुद से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखो लास्ट पॉइंट है हमारे पास, वो लास्ट पॉइंट क्या है, a constructor never contain any return value including void. जब हम किसी constructor को बनाते हैं तो वो constructor जो होता है वो कोई भी रिटर्न वैल्यू कंटेन नहीं करता, ठीक है। वो वॉइड भी, जैसे कोई हम रिटर्न में वैल्यूज भेजते हैं, जो वैल्यू रिटर्न करवाते हैं, तो वो रिटर्न टाइप नहीं होता हमारा constructor, ठीक है। कभी कंटेन किसी भी टाइप का रिटर्न टाइप को कंटेन नहीं करता हमारा constructor, ठीक है। तो ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट था। ये वाले जो पॉइंट्स थे इनको आप अपनी जो नोट्स बना रहे हो उसमें नोट डाउन कर लेना। क्यों? क्योंकि जब जो बेसिक डेफिनेशन है वो मैंने सबसे टॉप पर आपको बता दी थी, लास्ट स्लाइड में आपको देखने के लिए मिल गई थी। बट इंटरव्यू के टाइम पर जब आप बैठते हो ना, तब आपसे पूछा जाता है constructor भाई करता क्या है ये तो बताओ, आप अगर हिंदी में भी इस चीज़ को बताओगे ना तो आपका आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। क्योंकि constructor जो एक ऐसी चीज़ है कि अगर आपने constructor किसी सामने वाले पर्सन को एक्सप्लेन कर दिया तो मतलब आपको भी constructor समझ में आ गया। आपको कोड में कब यूज़ करना है, कोड में कैसे बनाना है, वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। अब चलते हैं हम इंटेलिजे आइडिया पर और वहाँ पर जाकर के कोड को लिखते हैं। कोड में आपको constructor बना करके बताता हूँ, ठीक है। इसके साथ में ये एग्जाम्पल तो मैं आपको दे ही रहा हूँ, साथ में अगर आपने अभी तक हमारे जावा प्रोजेक्ट्स को चेकआउट नहीं किया है तो आप उनको चेकआउट करो। वहाँ पर हमने हर एक क्लास के अंदर constructor को क्रिएट किया है, ठीक है। वो constructor फ्रेम बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं, ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर आपको कन्फ्यूजन वहाँ पर जाकर के ना हो इसलिए कि जो जे फ्रेम हम बना रहे हैं वो एक constructor के अंदर ही बना रहे हैं और वो जो constructor है वो हमारी क्लास के नेम से मिलता जुलता है, बिल्कुल सेम डिक्टो है, ठीक है। तो अगर और अच्छा एग्जाम्पल आपको यहाँ पर क्लियर नहीं होता, आपको और एग्जाम्पल चाहिए तो आप हमारे जावा कोर्स की प्लेलिस्ट पर जाओ, वहाँ पर आप electricity billing system, bank management system, hotel management system, hotel management system अभी चल रहा है, तो वहाँ पर भी आप सीरीज़ में जाकर के किसी भी क्लास की कोई भी एक वीडियो उठा करके आप देख लोगे तो सभी के अंदर हमने constructor क्रिएट किया है, तो वहाँ पर भी आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल और एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो अब चलते हैं इंटेलिजे आइडिया पर, यहाँ पर भी मैं आपको एक्सप्लेन तो करने ही वाला हूँ, ठीक है। हम आ चुके हैं हमारे इंटेलिजे आइडिया पर और यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले मैं अपनी जो जावा क्लास है इसको क्रिएट कर लेता हूँ। सोर्स फोल्डर के अंदर राइट क्लिक करके न्यू पर जाके जावा क्लास पर जाता हूँ और यहाँ पर मैं constructor के नाम से एक क्लास को क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने constructors के नाम से एक जावा क्लास को क्रिएट कर लिया। अब ये जो जावा क्लास है इसके अंदर मैं क्या करूँगा, एक मेन फंक्शन को बना लेता हूँ। यहाँ पर अब बात करते हैं constructor के लिए। तो पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर दो टाइप की वैल्यूज़ को मैं बता देता हूँ। एक इंटीजर टाइप का ए होगा हमारे पास और एक स्ट्रिंग टाइप का बी होगा, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रिंग टाइप बी ले लेता हूँ मैं। अब हमको constructor बनाना है, तो जो constructor बनता है वो हमारी क्लास के नेम के अकॉर्डिंग बनता है। जो हमारी क्लास का नेम होता है वही हमारे constructor का भी नेम होता है। तो सिंपली मैं यहाँ पर constructors ले लेता हूँ, ब्रैकेट्स और बॉडी को मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं, मैं बोलता हूँ जो इंट ए है ना, एक्चुअली इंट नहीं लेना पड़ेगा, ए जो है उसकी वैल्यू कितनी है 105, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा स्ट्रिंग टाइप बी है उसके अंदर हमारे चैनल का नेम स्टोर है TechCoder, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब इसके बाहर आकर के मैं क्या करूँगा, एक वॉइड नाम से बना लूँगा और इसको शो करवा दूंगा। शो क्या करवाना है, शो करवाना है मेरे को ए और बी की वैल्यू। तो मैं सिंपली शो को करके यहाँ पर साउट कर देता हूँ और ए प्रिंट हो जाएगा। फिर बीच में थोड़ा सा डिवाइड कर देते हैं, पार्टीशन कर लेते हैं डबल कोट्स के अंदर।
ठीक है, यहाँ पर वापस प्लस साइन दे करके बी को ले लेते हैं। ये चीज़ हो गया। ये जो हमारा constructor है ये बनकर रेडी हो चुका है, ठीक है। constructor के अंदर ए और बी की वैल्यू है और constructor के बाहर हमने एक मेथड बनाया है शो नाम से, वॉइड है, जो कि हमारे आउटपुट को दे देगा, ठीक है। आउटपुट में क्या देगा, जो भी हमारे ए और बी के अंदर वैल्यू है। तो अब constructor को कॉल कैसे किया जाएगा, constructor का एक ऑब्जेक्ट बना करके। तो मैं यहाँ पर लेता हूँ constructor, यहाँ पर लूँगा सी जो कि हमारे नाम होगा ऑब्जेक्ट का, इक्वल्स टू करके न्यू constructor मैं यहाँ पर करने वाला हूँ, इसको कर दूंगा क्लोज। अब ये जो बन गया ये क्या बन गया, मेरे constructor का ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है। अब इस constructor के ऑब्जेक्ट के बाद जो भी वैल्यूज़ हैं मैं किस मेथड के थ्रू शो करवा सकता हूँ, वॉइड शो की हेल्प से। तो मैं यहाँ पर नीचे क्या करूँगा, सी डॉट शो का यूज़ करूँगा, ठीक है। सी डॉट शो जैसे ही मैंने किया, अब मैं हमारी जो क्लास है इसको मैं रन करता हूँ जब, तो हमारी क्लास रन हो रही है। अब आप देखो आउटपुट में मेरे को क्या मिल गया, ए की वैल्यू 105 और बी की वैल्यू TechCoder, ठीक है। ये वैल्यूज़ यहाँ पर मेरे को मिल गई। अब मैंने यहाँ पर बहुत सिंपल था, कुछ नहीं किया, सिर्फ एक constructor बनाया और एक ऑब्जेक्ट बनाया, एक मेथड बनाया, फिर यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाया जिसके थ्रू मैंने constructor को कॉल किया और constructor के अंदर जो भी वैल्यूज़ थी वो एक फंक्शन, मेथड, कुछ भी बोल सकते हो आप, उसकी हेल्प से मैंने आउटपुट में निकाल लिया, ठीक है। ये चीज़ बहुत ईजी थी, आप लोगों को होप सो क्लियर हुई हो। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आप किसी क्लास में constructor क्रिएट नहीं करते हो तब भी constructor बनता है। आपकी हर एक क्लास में, हर एक जावा क्लास में constructor जो है वो अवेलेबल होता है। वो कैसे दिखाते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये जो मैंने constructor बनाया है ना, इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ, मतलब रिमूव कर देता हूँ। मैंने इसको यहाँ से रिमूव कर दिया। अब आप सोचो कि जब यहाँ पर इंट ए है और स्ट्रिंग बी है, इसके अंदर कोई मैंने वैल्यू तो दी नहीं है। मैं यहाँ पर डायरेक्ट क्या कर रहा हूँ, शो की हेल्प से यहाँ पर आउटपुट में ए और बी को निकालने की ट्राई करूँगा। तो मेरे जो ए और बी के अंदर कोई जब वैल्यू ही नहीं है, मैंने वैल्यू बताई ही नहीं है, इनिशियलाइज ही नहीं करी है, तो आपको लगेगा कि आउटपुट में अब कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। बट ऐसा नहीं है। अब मैं जब अपने कोड को रन करूँगा तो आप देखो आउटपुट में हमको क्या मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हो आउटपुट में मेरे को क्या मिला, ज़ीरो और नल। ए की जगह पर मेरे को ज़ीरो मिला और बी की जगह पर मेरे को नल मिला। ऐसा क्यों हुआ? मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में जब हम पॉइंट टू पॉइंट वाला चेक कर रहे थे, स्लाइड आपके सामने थी, तब मैंने आपको एक्सप्लेन किया था वहाँ पर कि जावा जो होता है वो हर एक क्लास के अंदर constructor को क्रिएट करता है। अगर आप constructor को बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप constructor को नहीं बना रहे हो तो जो कंपाइलर होता है, जब आप क्लास को रन करते हो, जब आपके कोड को कंपाइलर कंपाइल करता है, तब आपके कोड में अगर कहीं पर constructor नहीं होता है तो वो एक default constructor को बना देता है। और वो default constructor आपके अगर ऑब्जेक्ट जो भी वैल्यूज़ हैं वो अगर इनिशियलाइज नहीं भी हैं तो वो एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू उसके साथ में इनिशियलाइज कर देता है और आपको कोड को रन करके देता है। तो वही चीज़ यहाँ पर हुई, इंट ए स्ट्रिंग बी को हमने इनिशियलाइज नहीं किया था, बट जब हमने हमारी क्लास को रन किया तब हमारी क्लास में क्या हुआ, ज़ीरो जो था वो इनिशियलाइज हो गया, मतलब ए इनिशियलाइज हो गया, स्ट्रिंग बी में हमको नल मिला, हमारी जो स्ट्रिंग बी थी वो भी इनिशियलाइज हो गई, ठीक है। हमारा जो इंटीजर टाइप में ज़ीरो यहाँ पर स्टोर हो गया और जो स्ट्रिंग बी था वो एक टाइप से नल था, तो यहाँ पर बाय default constructor बन गया और हमको यहाँ पर हमारा जो आउटपुट है वो मिल चुका है, ठीक है। अगर आपको लग रहा हो कि नहीं बनता तो सीधा सेम एग्जाम्पल आपके सामने है कि अगर आपको अभी भी लग रहा है कि constructor नहीं बनता तो ऐसा नहीं है, constructor बाय डिफ़ॉल्ट बनता है और वो constructor बना होगा तभी हमको ये आउटपुट मिला। अगर हमारे पास constructor नहीं होता तो हमको ये आउटपुट नहीं मिलता, है ना। तो होप सो आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हुई हो। अगर कहीं पर थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है तो आप वीडियो को वापस से बैक कर लो, ज़्यादा टफ टॉपिक नहीं है, बहुत ईजी टॉपिक है, आपको आराम से बन जाएगा, ठीक है। एक बार और वीडियो को बैक कर लो, वीडियो को देख लो, जो पॉइंट्स हैं उनको एक बार अच्छे से समझना है। क्यों? क्योंकि ये जो पॉइंट्स हैं यही पॉइंट्स आपको इंटरव्यू के टाइम पे जब आपसे इंटरव्यूअर जो भी आपसे सर या फिर टीचर जो भी हैं आपके, वो आपसे जब पूछते हैं what is constructor, can you explain it, तो जब आपको एक्सप्लेन करने बोला जाएगा ना तो आपको जो constructor के बारे में बताना है वो उन पॉइंट्स को बताना है, ठीक है। अब वो आपके ऊपर है कि आप उन चार पांच पॉइंट्स जो भी मैंने आपको बताए हैं वो पॉइंट्स को कैसे अरेंज कर सकते हो, कितने बेस्ट वे से अरेंज करके, कितने बेस्ट तरीके में एक फॉर्मेट में जमा करके आप सामने वाले को रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है। बट वो पॉइंट्स अगर आप रिप्रेजेंट करते हो एक यूनिक वे में, एक परफेक्ट मैनर में, एक परफेक्ट मैनर में जब आप रिप्रेजेंट करते हो तो आपका इम्प्रेशन कुछ और होगा, आपका जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट होगा, कहीं से भी गलत नहीं हो सकता, बट आपका जो रिप्रेजेंट करने का तरीका है वो सही होना चाहिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे हमको भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। अगर आपने जावा प्रोजेक्ट्स को चेकआउट नहीं किया है तो constructor के लिए एक बार जावा प्रोजेक्ट्स को भी जाकर के चेकआउट कर लो, वो भी एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं वहाँ पर भी, ठीक है। जावा प्रोजेक्ट्स को देख सकते हो, एंड्रॉयड चैट एप्लीकेशन को भी देख सकते हो, एडवांस जावा के भी प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं अभी, ठीक है, वेब डेवलपमेंट पे भी प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। तो सभी प्रोजेक्ट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियोस को शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tune, stay safe, bye bye.